एक बीजेपी का एंपी मुझे लोकसभा में मिला बहुत सारे बीजेपी के एंपी पहले कॉंग्रेस पार्टी में हुआ करते थे ये भी कॉंग्रेस पार्टी में था छुपके मिला मुझे से मुझे दूर से देखा छुपके डर से कि कहता है राहुल जी आपसे बात करनी है कि मैंने का भाई कि क्या बात करनी है कि तुम तो बीजेपी में हो और फिर उसके चहरे पर थोड़ी सी टेंशन दिख रही थी तो मैंने पूछा सब कुछ ठीक है क्या मैंने शोचा साइद घर में कोई बिमार हो कोई दुरगटना हो गई हो मैंने पूछा सब कुछ ठीक है क्याता है नहीं क्या हुआ राहुल जी बीजेपी में रहकर सहा नहीं जाता मैं हूँ बीजेपी में मकर दिल मेरा कॉंग्रेस में है तो मैंने का भई दिल तेरा कॉंग्रेस में शरीर आपका बीजेपी में मतलब दिल शरीर को कॉंग्रेस में लाने से डर रहा है यही हो सकता है मैंने कहा मन क्यों नहीं बनता हुआ आप आप मुझे हिंट दे रहे हो मन क्यों नहीं बनता कहता है राहुल जी बीजेपी में गुलामी चलती है जो उपर कहा जाता है वो बिना सोचे समझे करना पड़ता है हमारी कोई सुनता नहीं है उपर से ओर्डर आता है मतलब जैसे पहले राजा ओर्डर देते थे उपर से ओर्डर आता है और उसका पालन करना पड़ता है अच्छा लगे ना लगे चॉइस नहीं होती आपको याद होगा हमारे जो पी सी सी प्रेजिडन्ट है पटोले जी यह हैं इन्होंने प्रधान मंत्री से एक सवाल पूछ लिया था एक सवाल पूछा था किसानों के बारे में क्या सवाल था तो सिर्फ एक सवाल पूछा सवाल था जी एसकी जो आपने लगाया उसमें किसानों का क्या हिस्सा होगा मोदी जी को सवाल अच्छा नहीं लगा पटोले जी आउट हो गए तो उनके विचार धारा राजाओं के विचार धारा है किसे की सुननी नहीं ओडर उपर से आएगा आपको ओडर का पालन करना पड़ेगा झावचा ends झावचा खुआए झावचा